बीच एक बड़ी खबर आ रही है, वो ये कि अब घरेलू domestic smart meter बनाने वाली कंपनियों के लिए अच्छी खबर है। स्मार्ट मीटर लगाने में सरकार ने घरेलू कंपोनेंट को तरजीह देने का फैसला किया है। इसे चरणों में अनिवार्य बनाया जाएगा। पूरी खबर लेकर जुड़ गए हमारे सहयोगी प्रकाश प्रियदर्शी। प्रकाश, बताइए क्या अपडेट्स हैं आपके पास?
देखिए, domestic manufacturing companies के लिए बड़ी खबर है, खासकर वैसी कंपनियां जो स्मार्ट मीटर्स की manufacturing कर रही हैं, क्योंकि उन्हें आने वाले दिनों में बड़े अवसर मिल सकते हैं। दरअसल ऊर्जा मंत्रालय ने आ, स्मार्ट मीटर्स के प्रोक्योरमेंट में जो मिनिमम लोकल कंटेंट की हिस्सेदारी है उसको बढ़ाने का फैसला किया है और साथ ही साथ इसको आवश्यक करने का भी फैसला किया गया है। जो नए नियम ऊर्जा मंत्रालय ने जारी किए हैं उसके हिसाब से स्मार्ट मीटर्स के प्रोक्योरमेंट में 2025 अप्रैल से मिनिमम लोकल कंटेंट की जो भूमिका होगी वो 54 परसेंट होगी कम से कम। साथ ही साथ इसको चरणों में बढ़ाया भी जाएगा। 2027 अप्रैल से इसको बढ़ाकर 60 परसेंट कर दिया जाएगा और 2028 अप्रैल से इसको बढ़ाकर 65 परसेंट कर दिया जाएगा। इसका मतलब यह है कि जो भी स्मार्ट मीटर्स की प्रोक्योरमेंट की जाएगी उसमें वैसे इक्विपमेंट्स जिसकी manufacturing देश के अंदर ही हो रही है उसकी हिस्सेदारी 2028 अप्रैल से कम से कम 65 परसेंट होनी चाहिए। इसका मतलब यह है कि domestic manufacturing करने वाली जो कंपनीज हैं उनको बड़े अवसर मिलने जा रहे हैं। दरअसल DPIIT और माइटी के साथ कंसल्टेशन के बाद ऊर्जा मंत्रालय ने यह फैसला लिया है। साथ ही साथ इंडस्ट्री ने भी सरकार के इस फैसले का स्वागत किया और इसमें सहमति जताई है और सरकार को ये भरोसा दिलाया है कि वो domestic manufacturing जो है उसमें बढ़ोतरी करेंगे। इसका मतलब ये है कि जो सप्लायर्स हैं जो कि स्मार्ट मीटर्स की सप्लाई कर रहे हैं उन्हें प्रेफरेंस इस बात में दी जाएगी अगर वो मिनिमम लोकल कंटेंट के साथ स्मार्ट मीटर्स की सप्लाई कर रहे हैं। तो जाहिर तौर पे domestic manufacturing के लिए बड़ी राहत है क्योंकि उन्हें मिनिमम लोकल कंटेंट से संबंधित जो स्मार्ट मीटर्स है उसकी manufacturing करेगी, क्योंकि जो टारगेट है 2025 तक वो 25 करोड़ स्मार्ट मीटर्स का है और अभी तक जो सप्लाई की गई वो सिर्फ 70 लाख। तो आप समझ सकते हैं domestic manufacturing companies के पास कितनी बड़ी अपॉर्चुनिटी है अगर वो मिनिमम लोकल कंटेंट के साथ स्मार्ट मीटर्स की सप्लाई करते हैं।
ठीक है, शुक्रिया प्रकाश। तो निश्चित तौर पर एक बड़ी खबर, 60 परसेंट जो कंपोनेंट होंगे वो घरेलू कंपनियों से खरीदने वो जरूरी होंगे और घरेलू कंपनीज यानी कि HBL power, Genus power, Schneider electric तो बड़ी कंपनी है ही, लेकिन ये तमाम वो कंपनियां हैं जहां साल भर में अगर हम देखेंगे तो शेयर भाव दो गुने तीन गुने हो चुके हैं। आज थोड़ी सी नरमी आपको जरूर दिखेगी, लेकिन अगर आप साल भर को उठा के देखिए तो आपको यकीन नहीं होगा कि अच्छा ये शेयर इतने चल चुके हैं। और अब सरकार की तरफ से एक और मास्टर स्ट्रोक इन कंपनियों के पक्ष में, तो निश्चित तौर पर क्योंकि हम देख रहे हैं कि जितनी भी कंपनियां हैं, बड़ी बड़ी कंपनियां, यहां तक कि tata power, हालांकि है वो अलग सेगमेंट की कंपनी, लेकिन वो भी स्मार्ट मीटरिंग वाले बिजनेस में एंटर कर चुकी है। राघवेंद्र जी, निश्चित तौर पर एक बड़ी खबर ये सूत्रों के हवाले से एक्सक्लूसिव जानकारी आ रही है कि घरेलू कंपनियों को तरजीह दी जाएगी और 60% कंपोनेंट उनसे खरीदना जरूरी हो जाएगा, तो उनको ये फर्दर अब बूस्ट मिलेगा। आप कुछ ऐसी दो चार शेयर रिकमेंड करेंगे इस खबर के दम पर? आपको कहां स्ट्रेंथ दिख रही है?
हमें लगता है HBL Power सिस्टम्स, इसने कभी ग्लोबल कोलैबोरेशन भी किया है एक सिंगापुर बेस्ड कंपनी के साथ, तो इसमें एक काफी अपसाइड रहेगा। और जैसा आपने कहा कि एक साल का चार्ट अगर आप देखेंगे तो most of the smart meter making companies 100% से ज्यादा बढ़ चुके हैं पिछले छह महीने में या एक साल में। बट जो एक गैप है, जो गवर्नमेंट का टारगेट है स्मार्ट मीटर प्रोवाइड करने का और जो करंट नंबर है जो कि आपके कलीग ने बताया, बहुत बड़ा एक अपसाइड रूम है। तो उसके चलते Schneider Electric on the large cap space और HBL Power Systems on the mid cap space बहुत अच्छे स्टॉक्स रहेंगे। ओवरऑल ये पॉलिसी जब आती है तब ये स्टॉक्स एक बहुत बड़े रन पे चल जा, चले जाते हैं। देखिए आप ऑटो सेक्टर में भी ऐसा गवर्नमेंट ने किया था, इंपोर्ट को थोड़ा सा डिस्करेज करके home production, make in defence, defence policies जो आई या इथेनॉल ब्लेंड फ्यूल रिलेटेड जो पॉलिसी आई थी, तो ओवरऑल इंडिया का जो है मैन्युफैक्चरिंग, प्रोडक्शन लिंक स्कीम्स, ये सब एक इकोसिस्टम डेवलप हो रहा है। ये पॉलिसी भी इसी में एक बिल्डिंग ब्लॉक है और स्मार्ट मीटर मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज के लिए एक बहुत बड़ा गोल्डन पीरियड जो हम कहेंगे could be the start of that golden period, also reflected in the stock prices.
Okay, ठीक है। खैर, जिस अब, अब निफ्टी के बारे में थोड़ी देर हम पहले जो।